Hi class 10th, welcome to our channel RisingClasses. Please subscribe this channel, press bell icon for more videos. आज हम डिस्कस करने वाले Life Process Part 2। पहले चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आज हम डिस्कस करेंगे इस Life Process के Part 2 के अंदर कि किस तरीके से सर्कुलेटरी सिस्टम वर्क करता है, क्या और दूसरे सिस्टम्स होते हैं हमारी बॉडी के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Part 2 को। देखिए ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम, देखिए circulatory system is responsible for transportation of a various substance in a human being. हमारी बॉडी के अंदर जितनी चीज़ें ट्रांसपोर्ट होती हैं, सपोज करिए आपके जो, अ, टंग, टंग से लेकर और आपके हेड तक जो भी चीज़ें ट्रांसपोर्ट हो रही है पूरी बॉडीज़ के हैंड्स में, हमारे स्टमक में, लेग्स में, फोरआर्म्स, ये सारी की सारी चीज़ें जो जितनी सारी चीज़ें ट्रांसपोर्ट हो रही है, रेगुलेट हो रही है, वो कैसे होती है? वो बेसिकली हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम से ही होती है। ठीक है, it is a compose of heart, जिसके अंदर क्या क्या इन्वॉल्व होता है, आपका हार्ट इन्वॉल्व होता है, आर्टरीज इन्वॉल्व होती है, ये बेसिकली ये सब नर्व्स होती है, इनका नाम होता है आर्टरीज, वेन्स, इसको डिस्कस करेंगे अभी। ब्लड कैपिलरीज होती हैं जो बहुत स्मॉल टाइप की नर्व्स होती है ना, उन्हें हम कैपिलरीज बोलते हैं, बहुत पतली सी। Blood plays role in the carrier of substance in the body. ठीक है, जो ब्लड होता है, आपका खून होता है, वो एक तरह से कैरियर होता है। कैरियर मतलब कि वो अपने अंदर चीज़ों को, अ, बैठाकर दूसरी जगह बॉडी में ट्रांसपोर्ट कराने में हेल्प करता है। कैरियर होता है, एक जगह से दूसरी जगह तक से पहुंचाता है। तो सबसे पहले हम हार्ट की बात कर लेते हैं, है ना, दिल की बात। तो heart is a muscular organ which is a compose by cardiac muscle. Heart एक मस्कुलर ऑर्गन होता है, ठीक है, जिसमें हड्डी नहीं होती, और वो किससे मिलकर बना होता है? कार्डियक मसल से। हार्ट किससे मिलकर बना है? कार्डियक मसल से बना है। ठीक है, the heart is a pumping organ which pumps the blood throughout. देखिए, अब जिस तरीके से आप किसी भी प्रेशर से प्रेशर अगर अप्लाई करेंगे तो आपका जो भी आपका वाटर हो या फिर कोई सब्सटेंस हो वो दूर तक ट्रैवल करता है। ठीक इस तरीके से हमारे बॉडी के अंदर भी एक ऐसा प्रेशर अप्लाई करने वाला कंपोनेंट होना चाहिए, एक ऑर्गन होना चाहिए जो क्या करे, अगर वो प्रेशराइज करे तो वो ब्लड जो है सर्कुलेट करे ईजिली हर बॉडी पार्ट में। तो इसी तरीके से जो हमारा ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है उसमें ब्लड जो हार्ट होता है आपका वो बेसिकली पंप करता है ब्लड को, ठीक है, प्रेशर देता है और उस प्रेशर से वो पूरी हेड से लेकर हमारे पैरों टाओ तक वगैरह तक ये जाता है। ठीक है, heart is a triangular shape. Heart क्या क्या होता है? ट्रायंगुलर शेप होता है। ठीक है, आज से गलतफहमी तुम लोग को दूर हो जाएगी। ट्रायंगुलर शेप होता है, याद रखना। And it is located in the thoracic cavity, हमारे चेस्ट के आसपास होता है। थोरेक कैविटी में थोड़ा सा टिल्ट होता है लेफ्ट की तरफ, and diaphragm of tilted to left. ठीक है, तो ये आपका हार्ट होता है। हार्ट कार्डियक मसल से बना होता है। हार्ट का काम होता है पंप करना। ये हमारे, अ, थोरेक्स कैविटी में प्रेजेंट होता है और टिल्ट होता है, थोड़ा सा झुका होता है लेफ्ट की तरफ। ये आपका हार्ट है बेसिकली, है ना। देखिए anatomy of heart, anatomy means होता है किसी चीज़ को इंटरनल स्टडी करना, उसको चीर फाड़ के उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं उसको स्टडी करना ही एनाटॉमी कहलाती है। ठीक है, मॉर्फोलॉजी होती है जो इसको हम बाहर से स्टडी करते हैं। The human heart is compose of the four chambers. इंसान के कितने चैम्बर्स होते हैं हार्ट के? फोर चैम्बर्स होते हैं। लेफ्ट आर्टियम, देखिए ये आपका लेफ्ट आर्टियम होता है। इस पोर्शन को आप देखिए, ये आपका क्या है? लेफ्ट आर्टियम है। ये आपका क्या है?
राइट लेफ्ट वेंट्रिकल है, ये आपका लेफ्ट आर्टियम, ये राइट आर्टियम, ठीक है, लेफ्ट आर्टियम और ये राइट, इस तरीके से ये राइट वेंट्रिकल्स और ये राइट लेफ्ट वेंट्रिकल, चार चैम्बर हो गए ना, left atrium right atrium, left ventricle right ventricle. Atrium ऊपर की तरफ होता है और जो आपका ये होता है वेंट्रिकल वो नीचे की तरफ होता है। ओके स्टूडेंट्स, और तो ये आता है। उसके बाद वेल्व्स की बात करते हैं, valve allowed to flow of liquid. यहाँ पे ना एक वॉल्व प्रेजेंट होता है, जैसे आप डायग्राम को देख सकते हैं, जब भी ब्लड आता है तो ये वॉल्व खुलता है, चला जाता है, फिर ब्लड इसके अंदर इकट्ठा हो जाता है, फिर ये वॉल्व क्या होता है, बंद हो जाता है, ठीक है। बेसिकली एक बैरिकेड की तरह होता है ये वॉल्व, ठीक है। Heart is surrounded by their thin layers called a pericardium. अब हार्ट, हार्ट के अंदर क्या होती है, थिन लेयर्स होती हैं, ठीक है, उन्हें हम क्या बोलते हैं, पेरिकार्डियम बोलते हैं लेयर्स को। It protect the heart and maintain the shape of the heart. ये क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है हार्ट को और शेप मेंटेन करता है हार्ट के। उसके बाद से देखिए सेप्टम होता है इसके अंदर। Septum is the partition which is separate right and left atrium. अब जो राइट और लेफ्ट था ना, हम जिस तरह से बात कर रहे थे कि ये आपका राइट आर्टियम होता है और ये लेफ्ट होता है, इसको बीच में डिवाइड करने वाली एक, एक, एक पोर्शन होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, सेप्टम। सेप्टम का क्या काम होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, तो प्लीज़ इसके स्क्रीनशॉट ले लो या फिर कॉपी में नोट कर लो आप अच्छे से, ठीक है। सेप्टम क्या करता है, लेफ्ट और राइट हार्ट को डिफ्रेंशिएट करने में हेल्प करता है। कौन, सेप्टम। उसके बाद से देखिए blood circulatory through the heart. अब क्या प्रोसेस होता है बेसिकली अच्छे से इसको समझेंगे, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है बट इसको अगर आप ध्यान से सुन लोगे तो ये अंडरस्टैंड हो जाएगा। पहला होता है there are some terms of related to circulatory systems. Let's see about the oxygenated blood. देखिए ऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या होता है, जिस ब्लड के अंदर ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है उसे हम क्या कहते हैं, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं, ठीक है। ये बात है, blood which is oxygen is mix is called oxygenated blood. जिस ब्लड के अंदर ऑक्सीजन पाया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं। उसके बाद से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड की हम बात करते हैं, ठीक है। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन सा होता है, blood in which carbon dioxide is mix called the oxygenated blood. जिसके अंदर क्या होता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बेसिकली कहते हैं। दिस इज डीऑक्सीजनेटेड है, ये, ये ऑक्सीजनेटेड नहीं है, गलत हो चुका है, यहाँ पे डीऑक्सीजनेटेड, ठीक है, सॉरी स्टूडेंट फॉर इसके लिए, यहाँ पे डीऑक्सीजनेटेड आएगा। तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या होता है, जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स होता है उसे हम कहते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, जिसके अंदर सी ओ टू होता है। देखिए लेफ्ट आर्टियम क्या काम करते हैं, it collect the blood from lungs and passes to left ventricle. इसका काम क्या होता है, लंग्स से ब्लड आता है, जैसे कि लंग्स है, ठीक है, लंग्स से ब्लड आया, किसका काम है, लेफ्ट आर्टियम का, और ये इसके अंदर चला गया, और फिर वो किसको ट्रांसपोर्ट करती है, वेंट्रिकल को। पहले ये लंग्स था, लंग्स से ब्लड आ रहा है, यहाँ पे घुसा, यहाँ पे इकट्ठा हुआ थोड़ी देर के लिए, फिर इसे यहाँ पे गया। ये काम होता है लेफ्ट आर्टियम का। उसका वेंट्रिकल का काम होता है, it pump to start reaches the all body part. अब यहाँ पे ब्लड आके इकट्ठा हो गया, फिर ये फट से यहाँ पे पंप होता है और उसके बाद से पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट होने लग जाता है। समझ रहे हो आप।
हम्म, पहले यहाँ से तो ब्लड गया ऊपर वाले में, फिर ऊपर वाले से नीचे वाले में गया, फिर नीचे वाले में क्या होता है, पंप होता है, यानी वेंट्रिकल्स का काम क्या होता है, पंप करना ब्लड को, ठीक है। लेफ्ट आर्ट्रियम में पहले ब्लड आता है, ब्लड आके इकट्ठा हो जाता है, हो गया इतना काम आगे समझ। उसके बाद से लेफ्ट वेंट्रिकल से लेफ्ट, लेफ्ट आर्ट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में जाता है और वेंट्रिकल में जाके ब्लड को पंप किया जाता है और पंप करके वो ब्लड पूरे बॉडी पार्ट्स में जाता है। यही काम होता है, ठीक है, कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। और देखिए राइट आर्ट्रियम का क्या काम होता है, collect from the body organs passes to the right ventricle. इसका भी काम होता है, बस जो राइट वाले काम होते हैं ना वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का काम करती हैं। यहाँ पे हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है। सपोज करिए यहाँ पे पहले ब्लड आया, देखो यहाँ पे जो येलो वाला यहाँ पे ब्लड आ गया, फिर नीचे वाले पे गया, फिर यहाँ से ये पूरे बॉडी में चला गया। ये कौन सा ब्लड था, डीऑक्सीजनेटेड। पहले यहाँ से ब्लड आया लंग्स से, लंग्स से ब्लड आता है आपके आरटीएम में, ठीक है, राइट आरटीएम में ब्लड आया पहले, और वो ब्लड कौन सा था, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था। और वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ गया, आपके राइट वेंट्रिकल्स में गया, राइट वेंट्रिकल से पूरी बॉडी में स्प्रेड हो गया, ठीक है। यही काम होता है इसमें, इसमें भी यही होता है कि लंग से ब्लड आता है आपके किसके अंदर, बेसिकली ऑक्सीजन आ जाएगा, किसके अंदर आएगा आपके लेफ्ट आरटीएम में, फिर लेफ्ट आरटीएम से लेफ्ट वेंट्रिकल्स में, फिर वेंट्रिकल में पंप होकर पूरी बॉडी में चला जाएगा। यही प्रोसेस होता है, ठीक है। Deoxygen pump blood into lungs, फिर ये ब्लड से फिर लंग्स में चला जाएगा, फिर वहाँ से आपकी कैपिलरीज होती हैं और जो अलग अलग तरह के नर्व्स होती है वो ट्रांसपोर्ट करती हैं पूरे बॉडी को। तो ये था आपका लेफ्ट एट्रियम का काम। लेफ्ट आर्ट्रियम समझ गए होंगे, आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे। आर्ट्रियम्स का काम यही होता है कि ऑक्सीजनेटेड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को इकट्ठा करना, फिर उसको वेंट्रिकल्स में डालना, वेंट्रिकल्स में क्या होता है, पंप होता है, पंप होकर पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट हो जाता है, ठीक है। ये अब देखते हैं प्लूमनरी सर्कुलर क्या होता है। एक तरह से deoxygenated blood move from heart to lungs, मतलब हार्ट से लंग्स के अंदर जब ब्लड जाता है, it convert into oxygenated blood and this oxygenated blood move back to the heart, this circulation blood is called a pulmonary circulation. आराम से समझेंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं। देखो प्लूमनरी सर्कुलेशन क्या है मैं बताता हूँ। पहले आपके हार्ट से लंग्स में ब्लड जाता है और वो कन्वर्ट होता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड में, ठीक है। पहले डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट से लंग्स में गया और लंग्स में जाके ऑक्सीजनेटेड में कन्वर्ट हो गया, और फिर वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड फिर आपके हार्ट में गया और हार्ट में जाके पंप हुआ, पंप होके पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट हो गया, उसे हम कहते हैं प्लूमनरी सर्कुलेशन। दोबारा समझाता हूँ, आराम से समझेंगे, मेरे साथ समझेंगे। पहला क्या हुआ, पहले बताओ आप क्या होता है। पहले हार्ट से, हार्ट से ब्लड गया लंग्स के अंदर, ठीक है, कौन सा ब्लड गया, डीऑक्सीजनेटेड। हार्ट से लंग्स के, हार्ट से लंग्स के अंदर ब्लड गया डीऑक्सीजनेटेड, वहाँ पे जाके हो गया वो ऑक्सीजनेटेड, फिर वही ऑक्सीजनेटेड ब्लड गया आपके हार्ट में और हार्ट में जाके पंप हो गया, इसी को हम कहते हैं प्लूमनरी सर्कुलेशन, ठीक है। This is called a pulmonary circulation.
प्लूमनरी सर्कुलेशन बोलते हैं। उसके बाद देखिए सिस्टमेटिक सर्कुलेशन क्या होता है, इसको भी देख लेते हैं। It is an another cycle of blood circulation. Oxygenated blood move from heart to organ to convert in deoxygenated blood and then deoxygenated blood moves heart back. अब ये भी सिस्टमेटिक सर्कुलेशन क्या हो गया, ये क्या होता है, इसके अंदर क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या होता है, मूव करता है हमारे from heart to another body organs, ठीक है। दिल से सारे अदर ऑर्गन्स तक गया कौन सा ब्लड, ऑक्सीजनेटेड ब्लड। फिर उसको अदर ऑर्गन को किस में कन्वर्ट कर दिया गया, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में। फिर वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किस में आया, हार्ट में। मतलब दिल से ब्लड गया आपके बॉडी पार्ट में ऑक्सीजनेटेड ब्लड, फिर वो किस में कन्वर्ट हो गया, डीऑक्सीजनेटेड में। फिर वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किस में गया, हार्ट में, ठीक है। ये प्रोसेस है सिस्टमेटिक सर्कुलेशन के अंदर। Thus in the minimum, uh, thus in the human body blood passes through a heart twice. इस मीन्स कि इंसान के दिल के अंदर दो बार ब्लड पास होता है, एक बार ऑक्सीजनेटेड होता है लंग से आता है हार्ट के अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड, फिर ऑक्सीजनेटेड होकर फिर डीऑक्सीजनेटेड जाता है लंग्स के अंदर। मतलब ये दोनों प्रोसेस होते हैं ना, डबल सर्कुलेटरी सिस्टम। एक बार क्या होता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है आपके हार्ट के अंदर लंग्स के, लंग्स से, ठीक है, लंग्स से हार्ट के अंदर आता है। प्लूमनरी सर्कुलेशन की बात कर रहा हूँ मैं, प्लूमनरी सर्कुलेशन की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। हार्ट के अंदर, ठीक है, हार्ट के अंदर आया लंग्स, लंग्स से ब्लड, ठीक है, ऑक्सीजनेटेड डीऑक्सीजनेटेड, फिर वो गया कन्वर्ट इनटू ऑक्सीजनेटेड, फिर वो कन्वर्ट हो गया ऑक्सीजनेटेड में, फिर वो क्या करता है बॉडी के दूसरे पार्ट में जाता है हार्ट से, फिर वो हार्ट में जाता है, मतलब हार्ट से लंग में जाएगा डीऑक्सीजनेटेड, फिर वो क्या हो जाएगा ऑक्सीजनेटेड, फिर वो ऑक्सीजनेटेड हो गया, फिर लंग से फिर हार्ट में आएगा और हार्ट से पूरी बॉडी पार्ट में जाएगा। सेम ऐसे ही होता है सिस्टमेटिक में। पहले क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है हार्ट से पूरी बॉडी पार्ट में, हार्ट से पूरी बॉडी पार्ट में। अब बॉडी पार्ट में जाने के बाद वो डीऑक्सीजनेटेड हो जाता है, डीऑक्सीजनेटेड होके पूरी बॉडी पार्ट से फिर आता है हार्ट में बैक। ये होता है, पहले गए यहाँ से ऑक्सीजनेटेड से दिल से, फिर बन गए वहाँ पे डीऑक्सीजनेटेड, फिर डीऑक्सीजनेटेड बनते ही दोबारा हार्ट में आ गए। तो ये होता है डबल सर्कुलेशन, ठीक है। Double circulation ensure the complete segregation oxidative deoxygenated blood. हमारे बॉडी का ऑक्सीडेटिव डीऑक्सीडेटिव ब्लड दोनों ही की जरूरत होती है जो ऑप्टिमाइज एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं। तो ये था आपका। उसके बाद से बात करते हैं ब्लड वेसल्स की बात कर लेते हैं। देखिए आर्टरिया क्या होती है, वेन्स क्या होती है, कैपिलरीज क्या होती है, इसका फंक्शन बहुत बार पूछा। देखिए आर्टरीज की हम बात कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से आपकी वेन्स होती है, उसमें कवर ये होती है ऑक्सीजनेटेड ब्लड के लिए, ये होती है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड के लिए, ये आपकी आर्टरी होती है, ये वेन्स होती हैं, ठीक है, ये कैपिलरीज होती है छोटी छोटी जो बहुत अच्छी चीज़ें होती है। तो देखते हैं आर्टरीज क्या होती है। देखिए arteries are the thick walled blood vessels which carry oxygenated blood. Arteries का काम क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करना। ऑक्सीजनेटेड ब्लड किससे पास होता है, आपके आर्टरीज से पास होता है। हार्ट एंड डिफरेंट ऑर्गन, मतलब हार्ट से डिफरेंट पार्ट से, दिल से दूसरे बॉडी पार्ट में ले जाने का काम किसका होता है, आर्टरीज का काम होता है। Pulmonary arteries are the exception, exception because they carry deoxygenated blood from the heart to lungs.
Pulmonary arteries are exception because they are carry deoxygenated blood from the heart to lungs where the oxygenated blood takes place. फिर ये कहता है कि जो पल्मोनरी आर्टरीज होती है वो क्या काम करती हैं, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट से लंग्स तक लेके जाती हैं, from the heart to lungs, ठीक है। आर्टरीज का काम क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को उठाया दिल से और पूरी बॉडी में ले गए। और पल्मोनरी आर्टरी का क्या काम होता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट से लंग्स तक ले जाना, ठीक है। मतलब हार्ट टू लंग्स कौन ले जाती है, पल्मोनरी आर्टरीज ले जाती है। फिर हार्ट टू पूरी बॉडी पार्ट्स में कौन ले जाती है, ब्लड को, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ही आर्टरीज ले जाती है, ठीक है। ये दे रखा ना आपका, carry oxygenated blood from the heart to different body part और deoxygenated blood heart to lungs. Deoxygenated heart to lungs ले जाएगी, ऑक्सीजनेटेड को हार्ट टू ऑर्गन ले जाएगी पूरी। ये आर्टरीज का काम होता है, थिक होती है। वेन्स का काम क्या करता है, this is a thin walled, ये थिन होती है, carry deoxygenated blood from different, uh, blood from different to heart, मतलब कि अब डिफरेंट ऑर्गन्स हैं, ठीक है, वहाँ पे क्या है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, डिफ-, हमारे ऑर्गन के अंदर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, उसको हार्ट तक ले जाने का काम किसका होता है, वेन्स का काम होता है। अब pulmonary veins are exception because they carry oxygenated blood to lungs. अब इसका काम क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड से लंग्स तक लेके जाना, ये किसका काम होता है आपके ऑक्सीजनेटेड ब्लड में किसका काम होता है, ये हार्ट टू लंग्स तक ले जाना, हार्ट टू लंग्स, अ, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को, ब्लड को लंग्स टू द हार्ट, ठीक है। तो लंग्स से जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड निकलेगा वो हार्ट के अंदर कौन ले जाएगा, वेन्स ले जाएंगे। लेकिन हार्ट से हमारे जो ऑर्गन के अंदर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा उसको हार्ट तक कौन लाएगा, वेन्स। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो भी होगा हमारे ऑर्गन के अंदर उसको कौन लाएगा, हार्ट के अंदर, कौन लाता है हार्ट के अंदर, वेन्स। और इस तरीके से लंग्स से हार्ट तक डीऑक्सीजनेटेड ब्लड भी यही लाती है, समझ गए आई होप। अगर कैपिलरीज आता नैरो, कैपिलरीज बहुत नैरो होती हैं और थिन वॉल्ड होता है इनका blood vessels between the arteries and the veins which is a small molecule gases easily diffuse and the responsible for exchange of gases food accepted between the blood and body part. आ कैपिलरीज का होती है बहुत ही थिन होती है, बहुत ही ज़्यादा थिन होती है कैपिलरीज, याद रखना। स्मॉल्स गैसेस वगैरह जो होते हैं इसी के द्वारा डिफ्यूज होते हैं, गैसेस एक्सचेंज होना, फूड का डिजोल्व वगैरह करने में हेल्प करती है। कौन, कैपिलरीज। कैपिलरीज बहुत छोटी पतली सी नलियाँ होती है, ठीक है, बट ये एसेंशियल होती हैं between the blood and body parts. Blood से और बॉडी पार्ट के बीच में फूड और गैस का एक्सचेंज करने का काम किसका होता है, कैपिलरीज का। ब्लड और बॉडी पार्ट्स में एक्सचेंज करने का फूड और किसका काम होता है, कैपिलरीज का, ठीक है। तो ये थोड़ा आप अच्छे से और एक बार समझ लेना, स्क्रीनशॉट लेके इसको रीड आउट भी कर लेना खुद से, ताकि आपको और अंडरस्टैंड हो जाए। अब एक बार हम देख लेते हैं आर्टरीज और वेन्स का डिफरेंस क्या होता है। देखिए arteries carry a blood from heart to organs, है ना। आर्टरीज का काम क्या होता था, ब्लड को ले जाना हार्ट से डिफरेंट ऑर्गन तक। बट वेन्स का काम क्या होता है, carry a blood different organs to heart, है ना, अपोजिट है वेन्स का काम, ठीक है। ऑर्गन से दिल के अंदर ब्लड के लाने का काम क्या होता है, वेन्स का, ठीक है। और उसी तरीके से हार्ट से ऑर्गन में ले जाने का काम किसका होता है? आर्टरीज का, ठीक है। हार्ट से देखना ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है, मैं पहले बता रहा हूँ, प्लीज़ इसको नोट कर लेना अच्छे से ताकि एग्जाम में आपको कोई कन्फ्यूज़न ना रह जाए। अब in arteries blood blood flow with high pressure, arteries के अंदर हाई प्रेशर में ब्लड फ्लो करता है और वेन्स के अंदर लो प्रेशर में ब्लड फ्लो करता है। No valve present in the arteries, arteries में कोई वॉल्व नहीं प्रेजेंट होता है, कोई भी तरह की बैरिकेड्स नहीं होते, लेकिन वॉल्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। Valves present in the arteries flow back to the blood, वो इसके अंदर वेन्स के अंदर वॉल्व प्रेजेंट होते हैं। These are the thick wall, these are the thin wall, ये पतली होती है, ये मोटी होती है थोड़ी। Walls are arteries are elastic in nature and walls are veins are non elastic, ये नॉन इलास्टिक होता है, ये इलास्टिक होता है। Arteries are present in the generally deep in body and veins are present in the well as a near the surface of the body, ये हमारे सरफेस ऑफ द बॉडी के आसपास प्रेजेंट होता है, आर्टरीज डीप प्रेजेंट होती है। कैपिलरीज की जैसे हमने बात करी थी, देखिए ये जो छोटी छोटी है ना, यही आपकी क्या होती है, कैपिलरीज होती है। Capillaries are the narrow walled vessels between the arteries and veins which is small blood molecule diffuse करने में हेल्प करती है, आपको बता चुका हूँ मैं पहले। तो ये होता है, देखिए सर्कुलेशन ब्लड कैसे होता है, पहले होता है सेप्टिम वेन्स, फिर राइट आर्टियम, फिर राइट वेंट्रिकल, फिर प्लूमनरी आर्टरी लंग्स, फिर प्लूमनरी वेन्स, फिर left atrium, left ventricle, left artery. Suppose पहले जाता है ब्लड आपका, यहाँ से ब्लड आता है, ठीक है, सपोज यहाँ से ब्लड आता है, वो आपके जाता है राइट आर्टियम में, यहाँ पे चला गया ब्लड, फिर यहाँ से राइट वेंट्रिकल में जाएगा, फिर यहाँ से निकल के इधर चला जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से प्लूमनरी आर्टरी क्या करेगी, यहाँ से ब्लड को उठाएगी लंग्स की तरफ, यहाँ पे क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड हो जाएगा। अब वो क्या काम करेगी, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को इसके अंदर लेके आएगी, ठीक। अब यहाँ से ब्लड लंग्स से सपोज करिए, लंग्स से आपका ब्लड जाता है लेफ्ट आर्ट्रियम में, ठीक, लेफ्ट आर्ट्रियम में चला गया, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल में चला जाएगा नीचे, फिर वहाँ से पूरे अदर बॉडी पार्ट्स में ट्रांसफर हो जाएगा। तो यही प्रोसेस होता है। आप देख सकते हो सी ओ टू वाला ब्लड गया, पहले इसमें गया, फिर यहाँ से इधर गया वेंट्रिकल्स में, फिर वेंट्रिकल से इधर ट्रांसपोर्ट हो गया, फिर यही ऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या आता है, डीऑक्सीजनेटेड हो जाता है, डीऑक्सीजनेटेड ऑक्सीजनेटेड होता है, फिर यहाँ से आता है ब्लड, ठीक है, इसके अंदर फिर लंग्स के अंदर जाता है, वेंट्रिकल से फिर अदर बॉडी पार्ट्स के अंदर चला जाता है। यही प्रोसेस होता है आपका। तो the blue colour show the deoxygenated blood, ये जो ब्लू कलर वाला जो ब्लड है ये डीऑक्सीजनेटेड है, और ये वाला कौन सा है, ऑक्सीजनेटेड है, ठीक है। रेड कलर वाला ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ब्लू वाला डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब देखिए function of blood circulatory body, देखिए blood transport oxygen from lungs to body and carbon dioxide body to lungs. Blood का काम क्या होता है, ऑक्सीजन से ऑक्सीजन को पूरी बॉडी के अंदर ट्रांसपोर्ट करना लंग्स से निकाल कर, और कार्बन डाइऑक्साइड और ब्लड का ये भी फंक्शन होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड को लंग्स के अंदर लेके जाना, ठीक है, बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड को निकाल के लंग्स में ले जाना और लंग्स से ऑक्सीजन को निकाल के बॉडी के अंदर ले जाना।
उसके बाद से blood transport food simple intensive of the body. अब ब्लड क्या करता है, ट्रांसपोर्ट करता है food simple intestine to the body, ठीक है। ब्लड ट्रांसपोर्ट करता है food from simple intestines of the body को। Blood transport hormones from gland to organs. Blood क्या करता है, ग्लैंड से जो हार्मोन निकलता है वो ट्रांसपोर्ट करता है। Blood transport waste substance from body to kidney, ठीक है, किडनी भी जो भी। और blood protect us the from many disease. Blood maintain the temperature of body 37 degree Celsius. ये सारे काम क्या होता है, ब्लड का टेम्परेचर मेंटेन करना, ब्लड को प्रोटेक्ट करना डिजीज से, ब्लड काम करता है एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट निकालने में, ब्लड काम करता है हार्मोन रिलीज करने में। ये सारे के सारे फंक्शंस किसके होते हैं, आपके ब्लड के होते हैं। उसके बाद से देखिए कार्डियक रिलैक्स, कार्डियक साइकिल क्या होता है, it is an periodic relaxation of a contraction and muscles of the heart. Cardiac cycle क्या होती है, सपोज करिए ऐसे ब्लड जा रहा है आ रहा है, ठीक है, तो पीरियोडिक रिलैक्सेशन मतलब लप डप लप डप ये साउंड आता है एक हमारे हार्ट के अंदर। आप कभी हार्ट टच करके देखोगे ना तो ऐसे जो साउंड आता है, कहते हैं ना दिल की आवाज़ है, वही वैसा कुछ नहीं होता, बस आपका एक जो लब डप करके एक साउंड होता है वो दिल हमारा धड़क रहा होता है इस तरीके से। हार्ट बीट्स का होता है प्रोड्यूस और ड्यू टू कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन। ये क्या होता है, कभी सिकुड़ता है और फिर रिलैक्स होता है, कभी सिकुड़ता है रिलैक्स होता है, ठीक है, ये होता है। One complete cycle is equal to one heart beat. एक कंप्लीट साइकिल किसके इक्वल होते हैं, वन हार्ट बीट के। मतलब एक बार ब्लड आया, ब्लड फिर यहाँ से वेंट्रिकल्स में गया, इसी साइकिल को कंप्लीट करते में क्या बोलते हैं हम उसे, एक साइकिल। एक इंसान का एक नॉर्मल जो ह्यूम नॉर्मल एडल्ट है उसका एक बार में दिल seventy two eight seventy two times lub dub करना चाहिए, ठीक है, मतलब धड़कना चाहिए, ठीक है। It one of the cardiac cycle pump seventy M L. आप देख रहे हो एक मिनट में सत्तर एम एल ब्लड को पंप कर दिया जाता है, और एक मिनट में अगर आप देखा जाए तो चार हज़ार नौ सौ मतलब nine four hundred nine hundred four thousand nine hundred sorry four thousand nine hundred M L blood को एक मिनट में रिसाइकलिंग कर दी जाती है, मतलब एक जगह से दूसरी जगह, एक जगह से ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है। इतनी बार ब्लड आ जाता है चला जाता है एक मिनट में इतना, ठीक है, four thousand nine hundred M L. Pulse क्या होता है, it is a periodic movement of arteries due to periodic forcefully movement blood throughout it. अब ये पल्स क्या होता है, पल्स आप देखते होगे जैसे एक पीरियोडिक मूवमेंट होता है, साउंड आता है, वो आता है ब्लड, फिर उसको फोर्सफुली पास होता है, फिर चला जाता है, ये आपका क्या कहता है, पल्स कहलाती है। उसके बाद से देखिए पल्स इज अ पीरियोडिक आपको बता चुका है। सिस्टोल क्या होता है, देखिए contraction of cardiac muscle is called the systole. जब आपका क्या होता है, हार्ट जो होता है कॉन्ट्रैक्शन मूवमेंट में होता है, सिकुड़ा हुआ होता है, that's like this movement is called a systole. Diastole क्या होता है, relaxation of cardiac muscle is diastole. अब जब आपका रिलैक्सेशन मोड में होता है आपका हार्ट, उसे हम कहते हैं डायसिस्टोल बोलते हैं, ठीक है। सिस्टोल डायसिस्टोल कंफर्म हो गया, क्लियर हो गया। And blood is connective tissue which is a play as a role carriers the various substance in the body. Blood is a compose of plasma. Blood के अंदर बहुत सी चीज़ें प्रेजेंट होती है ना, प्लाज्मा हो गया, ब्लड सेल हो गया, प्लेटलेट्स, ये सारी चीज़ें ब्लड के अंदर आपके प्रेजेंट होती है। ब्लड प्लाज्मा क्या होता है, blood plasma is a pale colour, ये थोड़ा पेल टाइप का कलर का होता है, मोस्टली कंपोज वाटर, जिसके अंदर क्या होता है, वाटर प्रेजेंट होता है। Blood plasma is a form by matrix of blood, ये मैट्रिक्स ऑफ ब्लड से फॉर्म होता है ब्लड प्लाज्मा आपका, जो पेल कलर का होता है, और मोस्टली वाटर कंडक्ट करता है। ब्लड सेल्स क्या होता है, there are the two type of blood cells, red blood cells और वाइट ब्लड सेल्स। आरबीसी और डब्ल्यूबीसी, ये दो सेल्स आपके ब्लड के अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। आरबीसी का काम क्या होता है उसको देखते हैं, डब्ल्यूबीसी का। आरबीसी बेसिकली क्या काम करती है देख लीजिए, इस तरीके से ब्लड के अंदर ये चीज़ें प्रेजेंट होती है। आरबीसी होता है red blood circular presence in the haemoglobin. अब आरबीसी जो होता है, आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है। बेसिकली आरबीसी का मेन फंक्शन होता है, हीमोग्लोबिन आपका एक तरह से पिगमेंट की तरह भी काम करता है। हीमोग्लोबिन का काम होता है ब्लड को कलर को रेड रखना, ठीक है। और आरबीसी क्या करता है, ऑक्सीजन को कंबाइन कराने में हेल्प करता है एंड कार्बन डाइऑक्साइड को, और पूरी बॉडी के अंदर ट्रांसपोर्ट करता है। बेसिकली जो ब्लड के अंदर ऑक्सीजन जाता है ना, वो ऑक्सीजन को कोई ना कोई कैरी करता है, कोई ना कोई रखता है। तो आरबीसी क्या करता है, ब्लड को अपने पास रखता है हीमोग्लोबिन के द्वारा, और वो पूरी बॉडी में फिर क्या करता है, ट्रांसपोर्ट करते थे। Some part of carbon dioxide also transport the haemoglobin, और कुछ कार्बन डाइऑक्साइड भी ट्रांसपोर्ट होता है हीमोग्लोबिन के द्वारा हमारी पूरी बॉडी के अंदर। बेसिकली हीमोग्लोबिन अपने अंदर ऑक्सीजन को रख लेता है और हीमोग्लोबिन आरबीसी के अंदर प्रेजेंट होता है, और ये सारे के सारे मिलकर, अ, ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट कराने में हेल्प करते हैं। डब्ल्यूबीसी क्या होता है, डब्ल्यूबीसी हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाता है। डब्ल्यूबीसी क्या होता है, these are the role play in the colour white, ये वाइट कलर का होता है, थोड़ा पीले येलो वाइट कलर का होता है, ठीक है, म्यूकस म्यूकस टाइप सा। और इसके बाद से इसका यूनि-, जो आपके जर्म्स वगैरह तो उससे लड़ने में हेल्प करता है WBC. Platelets are the responsible for blood coagulations. जैसे मान लीजिए कोई चीज़ कट जाता है, कट पड़ जाता है आपकी बॉडी में, तो थोड़ी देर बाद आप देखोगे कि वहाँ पे जो खून होता है ना, वो थोड़े टाइम पे क्या होता है, वो कैरी हो जाता है, मतलब जम सा जाता है, है ना। तो ये कैसे होता है, ये ड्यू टू प्लेटलेट्स होता है। और ये अगर आपको प्लेटलेट्स हमारी बॉडी के अंदर टू लाख के अबव होने चाहिए, ठीक है, वन पॉइंट फाइव लाख से तो अबव ही होने चाहिए। तो उसके बाद से क्या होता है, जब ये प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं तो कोगुलेशन जो होता है, ठीक है, एक तरह से वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो ये काम होता है आपके प्लेटलेट्स का। प्लेटलेट्स डेंगू के कारण, डेंगू जो होता है ना, वो जब होता है तो यही प्लेटलेट्स क्या कर देता है, काउंट कम कर देता है, प्लेटलेट्स काउंट को कम कर देता है, जिसके कारण आपको बहुत सारे इश्यूज होने लगते हैं। कट अगर पड़ेगा तो खून बहता जाएगा, वहाँ पे क्लोटिंग ही नहीं होगी, तो क्लोटिंग में हेल्प करता है बेसिकली प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स का काम क्या होता है, क्लोटिंग में हेल्प करना, डिफेंस मैकेनिज्म से प्रिवेंट करना, ठीक है, एक्सेसिव ब्लड का लॉस ना होना इंजरी केस में। तो ये सारे आपके ब्लड के फंक्शंस होते हैं। लिम्फेटिक सिस्टम को भी एक बार अच्छे से डीपली पढ़ लेते हैं। Lymph is a.